मोवी की सुरुवात में हम डॉक्टर स्ट्रेंज को एक खतरनाक क्रियेचर से लड़ते हुए देखते हैं उसके साथ एक लड़की भी होती है और उसी को वो उस मॉंस्टर से बचाने की कोसिस कर रहा होता है पर उस मॉंस्टर के आगे स्ट्रेंज की पावर कमजूर पढ़ र कहता है कि मल्टी वर्ष को बचाने के लिए उसे उसकी कुर्बानी देनी होगी पर तभी वो मॉंस्टर स्ट्रेंज को पकड़ कर उपर उठा देता है और उसे मार कर वही नीचे पटक देता है उसके बाद वो मॉंस्टर उस लड़की को पकड़ कर उसके पावर को छीनने पर उस लड़की की पावर के वज़ा से वहां मल्टी वर्सेस पोर्टल खुलने लगते हैं अस्ट्रेंज उस मॉंस्टर पे हमला करके उस लड़की को उस पोर्टल के अंदर भीज देता है पर ये सारा कुछ अस्ट्रेंज का जिरुप एक सपना था वो उटकर तयार होने लगता है और अपनी एक्स गर्लफेंड क्रिष्टीन की साधी में पहुँचता है वहां वो क्रिष्टीन से कहता है कि वो सौरी फील कर रहा है क्योंकि उसने उसकी केयर नहीं की पर वो इस बात से खुस है कि उसे वो मिल गया जिसके साथ वो खुसी से रह सकती है तभी बाहर सहर में किसी का हमला होता है और अस्ट्रेंज सहर को बचाने के लिए जाता है वहां एक बड़ा सा अक्टोपस एक बस को उठाय हुए था जिसमें एक लड़की थी अस्ट्रेंज उस लड़की को उस बस से बाहर निकालता है और उस अक्टोपस से लड़ने लगता है अस्ट्रेंज उस लड़की को देखकर कहता है कि साथ वो उससे पहले भी मिल चुका है ये वही लड़की थी जिसे उसने कल्स अपने में देखा था तबी वो अक्टोपर्स अस्ट्रेंज को पकड़ कर पास के बिल्लिंग में फेक दिता है जहां वो बेहोस हो जाता है वो फिर से उस लड़की को पकड़ लेता है तबी वहाँ वॉंग आकर उसे उससे बचाता है और उस मॉंस्टर से लणने लगता है पर बहुत जल्द वो वॉंग को भी अपने टैंटिकल्स में जकड़ लेता है और दुबारा उस लड़की के पीछे जाता है पर अस्ट्रेंज का कोट उसे इस बार उससे बचा लेता है और तब तक अस्ट्रेंज भी वापस आ जाता है और वॉंग को उससे छुड़ाता है वो दोनों मिलकर अब उसका मुकाबला करने लगते हैं पर वो दोनों उसके आगे कमजोर पढ़ रहे थे इस बार उसने अस्ट्रेंज को अपने टैंटिकल्स में जकड़ लिया था जिसकी वज़े से वो कुछ नहीं कर पा रहा था तब यह श्ट्रेंज का कोट उड़ता हुआ आता है और अक्टोपस की आँख को ढख लेता है अस्ट्रेंज तुरंत वाँ एक पोल की मदद से उस अक्टोपस की आँख बाहर निकाल देता है जिसकी वज़ा से वो वही मारा जाता है उसके बाद अस्टेंज उस लड़की से पूछता है कि वो कौन है और उसने उसे अपने सपने में कैसे देखा वो लड़की उसे बताती है कि वो उसका सपना नहीं बलकि एक दूसरा यूनिवर्स था जिसमें उसका ही एक अलग वर्जिन उसके साथ एक मॉंस्टर से उसे बचा रहा था वो उसे बताती है कि वो आक्टोपस उसे किड्नैप करना चाह रहा था क्योंकि कुछ डेमन्स हैं जो उसके पावर्स को छीनना चाते हैं वो बताती है कि उसके पास किसी भी यूनिवर्स में ट्रैवल करने की power है पर वो उस power को कंट्रोल नहीं कर सकती है जब भी उसे कभी डर लगता है तब वो power अपने आप एक्टिवेट होने लगती है और मल्टिवर्स के portal खुलने लगते हैं अस्ट्रेंज उससे पूछता है कि पर वो लड़की कहती है कि वो अस्ट्रेंज के साथ उस बुक तक लगबख पहुंच चुकी थी पर डेमन्स ने आके उन्हें रोक दिया और वो यहाँ इस यूनिवर्श में आ गई अस्ट्रेंज कहता है कि यह रियल नहीं हो सकता क्योंकि यह सिर्फ उसका एक सपना था वो कि वो जो कह रही है वो बिल्गुल सही है अस्ट्रेंज वोंग से कहता है कि इस लड़की की जान पर बहुत खत्रा है उन्हें इसे सेफ रखना होगा वोंग उस लड़की से उसका नाम पूछता है वो अपना नाम उन्हें अमेरिका चैविस बताती है वोंग उसे उनके में बदलना चाहती थी, वो अपने गार्डेन में फूल तोड रही होती है, तभी उससे मिलने अस्ट्रेंज आता है, वो उससे मल्टिवर्स के बारे में पता करने आया था, वो उससे बताता है कि उसके पास एक लड़की आई है, किसी दूसरे यूनिवर्स से, और कुछ डेम पर अश्ट्रेंज सोच में पढ़ जाता है, क्योंकि अभी तक उसने वांड़की का नाम नहीं बताया था, पर उससे पहले से उसका नाम पता था, पर तब वांड़की मदद से उसके पास वो सब वापास आ सकती है, जो कभी उसका हुआ करता था, वो कहती है कि वो इस यूनिवर्स को छोड़ देगी, और वहां चली जाएगी जहां वो अपने बच्चों के साथ रह सकती है, इस पर अस्ट्रेंज कहता है कि उसके बच्चे कभी रियल नहीं थे, उसने उन्हें अपनी मैजिक से बनाया था, और अगर वो ऐसा करती है तो ये नेचर के लाओ का उलंगन होगा, और अगर उसने चैविस से उसका पावर छीन लिया तो वो जिन्दा नहीं रह पाएगी, वंड़ा उससे कहती है कि तुम्हें नहीं लगता, तुम्हारे मुँसे ये नेचर के लाओ के उलंगन वाली बात सही नहीं लगती, क्योंकि उ वंड़ा नहीं बलकि असकालेट वीच आएगी, अस्टेंज कमरताज जाकर वंग को सारी बात बताता है, अस्टेंज सबसे कहता है कि अगर असकालेट वीच को चैविस की पावर मिल गई तो वो पूरे मल्टिवर्स को गुलाम बना देगी, वंग अपने सारे आदमियों को उसे रोकने के लिए तयार होने को कहता है, सारे लोग कमरताज की फाज़त के लिए अपने अपनी पोजीसन ले लेते हैं, और तभी कुछ दिरबात पूरे कमरताज के आसपास काला धुआ उटने लगता है, और वंड़ा उनके सामने आती है, अस्टेंज जाकर उससे बात क करता है, और उसे ये सब रोकने को कहता है, पर वो नहीं मानती है, और अस्टेंज को अपने रास्ते से हट जाने को कहती है, क्योंकि वो अपने बच्चों के पास जाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती है, वो अस्टेंज पे हमला करती है, पर उसके आगे कमरताज के ल तूट जाता है और उसके बाद वांडा वहां पे हमला करती है कुछ देर तक वो सब वांडा के वार को जहिलते हैं पर बहुत जल्द वो सब उसके आगे हार जाते हैं वो वहां सब कुछ तबाह कर देती है पर तब तक अस्ट्रेंज उस लड़की को बचाने के लिए उसे वहां से कहीं और छुपा देता है और खुद जाकर वांडा के सामने खड़ा हो जाता है वो वांडा को मिरर इल्यूजन में फसा देता है जहां उसके पावर्स भी काम नहीं कर रहे थे पर वो अपने रिफ्लेक्षन के थुरू उन तक पहुँचने की कोसिस करने लगती है अस्ट्रेंज और वांग जल्दी से वहां के सारे रिफ्लेक्षन वाली चीजों को ढखने लगते है पर किसी तरह वांडा उन तक पहुँचने में सफल रहती है वो उन सबसे कहती है कि चाहे वो कितनी भी कोसिस कर ले वो उसे उसके बच्चों के पास जाने से रोक नहीं सकते Wanda उन सबको बहुत सारे उन्यूवर्शेस दिखाने लगती है जहां Wanda अपने बच्चों के साथ रह रही है अस्ट्रेंज कहता है कि जिस उन्यूवर्श में तुम जाओगे वहां के Wanda का क्या होगा क्या वो उसे उसके बच्चों के साथ रहने देगी और अस्ट्रेंज Wanda पे हमला कर देता है पर उसके पावर Wanda के सामने कुछ भी नहीं थे वो अस्ट्रेंज को दूर फेक देती है Wanda को भी वो मार कर वहीं बेहोस कर देती है और चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को उससे निकानने लगती है चैविस की डर की वज़ा से वहां किसी और यूनिवर्स का पोर्टल खुलने लगता है और तब है अस्ट्रेंज धक्का देकर चैविस को लेकर उस पोर्टल में कूज जाता है और वो दोनों कई सारे यूनिवर्सेस को पावर करते हुए एक यूनिवर्स के नियू यूर्क सहर में पहुंचते है अस्ट्रेंज चैविस से कहता है कि उन्हें यहां से वापस उनके यूनिवर्स में जाना होगा पर चैविस कहती है कि वो पोर्टल खोल नहीं सकती क्योंकि उसके पावर पे उसका कंट्रोल नहीं है अस्ट्रेंज उससे कहता है कि उसका दूसरा वर्जन इस यूनिवर्स में जरूर होगा वो सायद उसकी मदद कर सके पर चैविस कहते है कि यहां उसका कोई दूसरा वर्जन नहीं है क्योंकि वो खुद उसी यूनिवर्स की है वो चैविस भी अपने यादो को देखती है जिसमें उसके साथ उसकी दोनों मॉम्स होती है पर उसकी डर की वज़े से वहाँ कई सारे मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते हैं जिससे उसकी मॉम्स किसी और युनिवर्स में चली जाती है और वो किसी और में अस्ट्रेंज उससे कहता है कि एक दिन वो जरूर अपनी मॉम्स से मिल पाएगी वो दोनों बात करते हुए एस्ट्रेंज के घर के पास पहुँच जाते हैं उन्हें वहाँ डॉक्टर स्ट्रेंज के स्टैचू दिखाई देती है जिस पे लिखा होता है कि वो थैनोस से लड़ते हुए मारा गया तभी वहाँ उन्हें कालमोडो दिखाई देता है जिसने अस्ट्रेंज को पहली बार कमरताज पहुचाय था वो अस्ट्रेंज को अपने शाथ अंदर लेकर जाता है अस्ट्रेंज उसे 24 और अपने बारे में सब कुछ बताता है वो उसे बताता है कि वांडर ने डार्क होल्ड की पावर को हासिल कर लिया है इसलिए उसे रोकने के लिए उन्हें उसकी मदद चाहिए कालमोडो उन्हें बताता है कि उनके उन्यूवर्स में भी डार्क होल्ड है जिसकी पावर से कोई भी इंसान अपने कॉंसेस को किसी और उन्यूवर्स के अपने दूसरे वर्जन में फ्रोजेक्ट कर सकता है और उसकी body को possess करके अपनी तरीके से इस्तिमाल कर सकता है यह possession permanent नहीं होता है पर इससे वो उस reality में काफी damage कर सकते हैं और अभी तक जो भी creature चैविस का पीछा कर रहा था वो हो सकता है कोई और नहीं बलके इसकालेट वीची हो और इस possession को वो dream walking कहते हैं अस्ट्रेंज उससे book of vesanti के बारे में बूचता है पर उसे चक्कर आने लगता है कालमोडो ने उसके drinks में कुछ मिलाया था वो दोनों वहीं बेहोस हो जाते हैं इधर असकालेट वीच अपने आपको उस universe के खुद की version में प्रजेक्ट करने की कोसिस कर रही थी जहां चैविस और डॉक्टर अस्ट्रेंज थे उसने वांग को अपने पास बांध करके रखा हुआ था तब ही वांग के पास उसका एक आदमी आता है और अपने चाको से डार्क होल्ड की book को लेकर दिश्ट्रॉय कर देता है जिसमें वो खुद भी मारा जाता है वांडा का दूसरे यूनिवर्स से connection टूर जाता है वो देखती है कि बुख भी डिश्ट्रॉय हो चुका है वो गुस्से में वांग को माने लगती है और उससे डार्क होल्ड की अस्पेल पूछने लगती है क्योंकि वो सॉर्सरर सुप्रीम था और उसे इसके बारे में पता था वो कमरताज के लोगों को माने की धमकी देकर उससे वो अस्पेल पूछती है वांग उसे बता देता है कि डार्क होल्ड सिर्फ एक कॉपी थी जिसमें वो अस्पेल लिखे हुए थे पर उसका असली पावर वेंडा कॉर में है पर वहां तक आज तक कोई पहुँच नहीं पाया है पर वांडा उससे कहती है कि ऐसा करने वाले वो लोग पहले होंगे इधर अस्ट्रेंज की जब वांग खुलती है वो अपने आपको एक ग्लास सेल में पाता है चैविस भी उसके बगल वाली सेल में थी वो देखता है कि वहां क्रिस्टीन है वो उसे बताती है कि वो लोग उसके लैब में रिसर्च परपस के लिए लाए गये हैं क्योंकि वो किसी और उनिवर्स से आये हैं इसलिए वो लोग उसकी पूरी जांच करना चाते हैं तब ही वहां कालमोडो आता है और उससे कहता है कि वो लोग उसे इल्यूमिनार्टी के सामने पेस करने के लिए ले जा रहे हैं अस्ट्रेंज को समझ नहीं आता है कि इल्यूमिनार्टी क्या है वांडा वांग को लेकर वैंडा कोर पहुँच चुकी थी वहां वो एक टूटे हुए खंडर में पहुँचते हैं वांग बताता है कि यहीं सबसे पहले एक डेमन ने उस पावर को हासिल किया था और फिर बाद में उसे डार्क होल्ड बुक में लिखा गया वांडा वां लाइट जलाने लगती है तब ही चार बड़े मॉंस्टर उनकी तरफ बढ़ते हैं पर वो सब वांडा के आगे अपने आपको सरेंडर कर देते हैं ऐसा लगता है वो लोग उसका ही इंतिजार कर रहे थे इधर अस्ट्रेंज को इलिमिनार्टी के सामने पेस किया जाता है वां हम कैप्टन कार्टर को दीखते हैं कुछ और भी सूपर हेरोज वां थे जैसे कि ब्लैक बोल्ट, मिस मार्बल और फैंटास्टिक 4 के रिड रिचर्ड रिचर्ड अस्ट्रेंज से कहता है कि उसका उनके उनिवर्स में आना किसी खत्रे से कम नहीं है क्योंकि उसके पीछे कई मुसिबते भी साथ आ सकती है और उसने नेचर के लॉग को भी तोड़ा है उन लोगों ने इलिमिनार्टी को बनाया ताकि डिफिकल्ड डिसीजन ले सके इसलिए आज वो डिसाइड करेंगे कि उसके साथ उन्हें क्या करना चाहिए अस्ट्रेंज उन्हें बताता है कि उनके उपर बहुत बड़ी प्रोब्लम आने वाली है अस्कारलेट विच के रूप में रिचर्ड उसे बताता है कि ड्रीम वाकिंग को लेकर असकारलेट विच से उनके लिए ज़्यादा खत्रा उसके उन्हें का डॉक्टर अस्ट्रेंज था वो उनसे कहता है कि क्या वो अस्ट्रेंज जो थैनुस से लड़ता हुआ मारा गया तब ही वहाँ चाल साता है और कहता है कि इसे सच्चा ही बता देनी चाहिए वो बताते हैं कि वो सब थैनुस के साथ वार में थे पर अस्ट्रेंज हमेशा अपनी मर्जी से काम करता था उसने डार्क होल्ड की पावर ली और ड्रीम वाकिंग करना सुरू कर दिया पर एक दिन उसने उन सब को बुलाया और कनफेस किया कि वो ड्रीम वाकिंग कर रहा है और ऐसा करते हुए एक बार उससे गड़बढ हो गई और उसकी वज़े से एक यूनिवर्स के सारे लोग मारे गए और उसे डर है कि उसकी वज़े से वो दुबारा ऐसी गलती कर सकता है उन सब ने बुक अफ वेसांटी की मदद से थैनों उसको मारा पर उनके सामने अभी भी दूसरा खत्रा मौजूद था डॉक्टर अस्ट्रेंज के रूप में इसलिए उन सब ने ब्लैक बॉट की मदद से अस्ट्रेंज को खत्म कर दिया इधर वांग वांडा को समझाने की कोसिस कर रहा था कि वो चाकर भी सब कुछ कंट्रोल इंग कर सकती पर वांडा उसे वहां के पहाड से नीचे फेक देती है और अपना पोजेशन सुरू कर देती है वो उस यूनिवर्स की वांडा को पोजेश करके अमेरिका चैविस के पीछे बेचती है इलूमिनाटी के लोग अपने बिल्लिंग में किसी के हमले की आवाज सुनते हैं वो कैमरे में देखते हैं वांडा ने उन पे हमला किया था वो सब उसे रोकने के लिए चले जाते हैं चालसा स्ट्रेंज से कहता है कि अगर वो इस सेल से बाहर आपाता है तो वो बुक अव वसांटी को लेने जाए जो वहां मौजूद है और अमेरिका चैविस को किसी भी हालत में उस सकालेड विच से बचा कर रखे वांडा क्रिश्टीन की लैब की तरफ बढ़ रही थी वो उस रूम में पहुँचने ही वाली होती है कि उसके आगे सारे सूपर हीरो उसे रोकने के लिए आ जाते है रिचर्ट वांडा को रुख जाने को कहता है वो कहता है कि ब्लेक बोड उसे सिर्फ अपनी आवाज से खत्म कर सकता है पर ब्लेक बोड का पूरा मुही सील हो चुका था और वो अंदर ही अंदर अपनी आवाज से ही फट कर मर जाता है वो रिचर्ट को भी एक जटके में ही मार डालती है कैप्टन कार्टर और मिस मार्बल उस पे हमला करती है वो दोनों एक साथ उस पे हमला करके उसे रोकने की पूरी कोसिस कर रहे थे कैप्टन अपनी सिल्ड से उस पे हमला करती है पर वो उसकी सिल्ट को पकड़ कर जोर से उसी की तरफ फेकती है और उसकी वज़ा से वो भी मारी जाती है अब मिस मारबल सिर्फ अकेले ही बची थी वो अपनी पूरी ताकत के साथ उस पे हमला करती है पर उसकी पावर को भी वांडा कुछी देर में खत्म कर देती है और वो दूर जाकर गिरती है वो तुरंत उस पे एक बड़ा सा अश्टैचू गिरा कर उसे भी मार देती है अश्ट्रेंज अपने आपको सेल से बहार निकालने के लिए मोडो को उकसाता है और वो जैसे उसे माने सेल के अंदर आता है अश्ट्रेंज उसे हरा कर वहां से बहार आ जाता है इधर क्रिश्टीन चैवी को सेल से बहार निकालने की कोसिस कर रही थी क्योंकि वो सेल जाम हो चुगा था वो उस गलास को तोड़ दे के भी कोसिस कर रही थी तभी एक पंच से चैविस उस गलास को तोड़ देती है पर तब तक Wanda वहाँ आ चुकी थी तभी उसे रोकने वहाँ चाल साता है और उसके दिमाग से असकालेट विच को निकाने की कोसिस करने लगता है पर असकालेट विच उस पे भी हावी हो जाती है और उसकी गरदन मरोड कर उसे भी मार देती है तब तक अमेरिका और क्रिस्टीन वहाँ से भाग जाते हैं भागते वो उन दोनों को अस्ट्रेंज मिलता है क्रिस्टीन उन्हें लेकर बुक अफ वेसांटी के पास ले जाने लगती है वो लोग एक टरनल के थुरू जा रहे होते हैं और उनके पीछे वांड आ रही होती है अस्ट्रेंज किसी तरह से वांडो को वहीं टरनल में दबा कर फसा देता है और वो लोग एक गेट के पास पहुँचते हैं जिसे सिर्फ डॉक्टर अस्ट्रेंज ही खोल सकता था वो उसे खोलने की कोसिस करता है पर उससे वो खुलती नहीं है क्रिश्टिन उसे अस्ट्रेंज के घड़ी देती है जिसकी मदद से वो उस गेट को खोल लेता है वो जगह स्पेस और यूनिवर्स के बीच के गैप का जंगसन था वहाँ बुक अफ वेसांटी रखी हुई थी अस्ट्रेंज जाकर उस बुक को अपने हाथ में ले लेता है तब ही चैविस को वांड़ अपनी तरफ खीचती है और वो अपने पावर से बुक अफ वेसांटी को भी डिस्ट्रॉय कर देती है वो चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को निकानने लगती है और फिर से चैविस की डर की वज़े से वहाँ मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते है जिसमें वो अस्ट्रेंज और क्रिस्ट्रीन को फेक देती है और उसके बाद वो एक पोर्टल खुल कर चैविस को असकालेट विच के पास भेज देती है और इसके बाद असकालेट विच वांड़ से अपना पोजेसन हटा लेती है Wanda को जैसे ही अपना ध्यान आता है वो अपने बच्चों के पास भागती है और इदर स्कालिट विच्चाव इसको उठा कर बीच में रख देती है क्रिश्टीन और अस्ट्रेंज एक ऐसी यूनिवर्स में पहुंच जाते हैं जहां कई सारी यूनिवर्स आपस में कॉलाइड कर रहे थे वो दोनों उस यूनिवर्स के डॉक्टर स्टेंज से मिलने जाते हैं क्रिश्टीन को स्टेंज बाहरी छोड़कर अकेले ही उससे मिलने उसके घर जाता है वो उसे मिलकर अपने बारे में सब कुछ बताता है और अपने यूनिवर्श जाने में उसकी मदध मांगता है वो देखता है कि उसके पाँ डार्क होल्ड की बुक है वो एस्ट्रेंज वहाँ से नीचे क्रिस्टीन को दिखता है और उससे पूछता है कि क्या तुम क्रिस्टीन के बिना खुस हो क्योंकि वो तो नहीं है और तबी उसकी तीसरी आँख खुलती है वो कहता है कि वो उसे डार्क होल्ड बुक यूज करने देगा पर उसके बदले में उसे क्रिस्टीन उसे देना होगा अस्ट्रेंज उस पे हामला काने लगता है और वो दोनों वहाँ एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और डॉक्टर अस्ट्रेंज के एक वार्ट से वहाँ का अस्ट्रेंज खिड़की को तोड़ता हुआ नीचे जाकर कोसिस कर रही थी अश्ट्रेंज डार्क होल्ड की मदद से देखता है कि वांडा अपने मकसद के काफी करीब है और तब अश्ट्रेंज ड्रीम वाकिंग करने का सोचता है वो क्रिस्टीन से कहता है कि वो उसकी बॉड़ी की पहुचा दीता है पर तब ही बहुत से डेमन सोल उस पे हमला करने लगते हैं वो डेमन्स कह रहे थे कि डेड बोडी को पोजेस करना माफी के काबिल नहीं है और बहुत सारे डेमन्स उस पे हमला करने लगते हैं क्रिष्टिन उसकी बॉड़ी को डेमन से बचाने की कोसिस कर रही होती है वो वहाँ की सारे डेमन को फायर फ्लेम से खत्म कर देती है और अस्ट्रेंज को जाकर समालती है और कहती है कि वो उन डेमन स्पिरिट को अपने फायदे के लिए इस्तमाल करे अस्ट्रेंज उन सारे डेमन स्पिरिट की मदद से उड़ता हुआ असकालेड विच के पास पहुँचता है वहाँ के चारों मांस्टर अस्ट्रेंज पे हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं पर नीचे से वांग एक को खीच कर वहाँ से नीचे गिरा देता है और बाकी तीनों को भी अस्ट्रेंज उस पहाँ से नीचे गिरा देता है वह वांडर पे उन डेमन्स को डाल देता है जिसकी वज़े से वांग उसे किसी तरह कंटोल कर लेता है वांग उससे कहता है कि वह ज़्यादा देर तक उसे समान नहीं पाएगा उसे 20 की पावर को निकाल कर यूज करना होगा उनके पास और कोई रास्ता नहीं है अस्ट्रेंज 20 की तरह बढ़ता है चैविस उसे कहती है कि वो अब समझ चुकी है कि उन्हें उसकी पावर क्यों चाहिए और वो अपने अंदर से उसे पावर निकाल लेने को कहती है पर अस्ट्रेंज उसे कहता है कि वो उसका पावर लेने नहीं आया है बल्कि उसे बताने आया है कि वो अपने आप पे भरोसा करे फिर वो अपने पावर को खुद कंट्रूल करने लगेगी और वो मिलकर अस्कालेट विच को हरा पाएंगे अमेरिका अपने पावर को कंट्रोल करने की कोसिस करती है तब तक वांडा भी छूट जाती है और वो अस्ट्रेंज पे हमला करके उसे मानने लगती है तब ही चैविस आकर उसे एक पंच देती है अब वो अपनी पावर को फील कर सकती थी वो लगतार वांडा को मानने लगती है और एक पोटल खोल कर उसे खोलते हुए लावे में गिराने वाली होती है पर वो रुख जाती है और कहती है कि वो उसके जैसा नहीं बन सकती और उसके सामने उसके दूसरे वर्जन वाला पोर्टल खोल देती है जहां उसके दोनों बच्चे उसे देखकर डरनने लगते हैं वहां उनकी मॉम वांडा आती है जिसे वो वहां से दूर फेक देती है और कहती है कि वो उनकी मॉम है वो दोनों बच्चे असकालेड वीच पर चीजे फिक कर मानने लगते हैं और वो उससे डर कर छोपने लगते हैं वो उनके पास पहुंचकर कहते है कि वो उने हर्ट नहीं करना चाहती वो किसी को भी हर्ट नहीं कर सकती क्यूंकि वो एक मॉंस्टर नहीं है और वो वहीं बैटकर रोने लगती है उसकी दूसरी वर्जन वॉंडा उसके पास आती है और प्यार से उसके चेरे पे हाथ फेरती है और तब 24 उस पॉर्टल को बंद कर देती है वॉंडा को अब अपनी गलती का हैसास हो चुका था वांग और 24 वहां से पॉर्टल खोल कर अपनी चले जाते है वॉंडा वहां के सब कुछ को तोड़कर बरबाद कर देती है ताकि दोबारा कोई डार्क होल्ड को यूज ना कर पाए अस्ट्रेंज देखता है कि उसके पास की भी डार्क होल्ड की बुक डिश्ट्राइ हो गई है वॉंडा ने हर युनिवर्स के डार्क होल्ड को खत्म कर दिया था वॉंग और चेविस अस्ट्रेंज को लेने के लिए वहाँ आ जाते हैं आगे हम देखते हैं कि अमेरिका चेविस भी कमर ताज में सीखने की कोसिस कर रही है और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक और सेर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेस्ट बेल अकन